सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब उनिक एजुकेशन चैनल को और इस यूट्यूब के वैल आइक्ट में क्लिक करें और आल नोटीश में क्लिक करें और ऐसी टेक्नलों सी वीडियो देख लेंगे सबसे परलो दूस्तों मेरे नाम कमोन को आ रहा है और आप देख रहे ह की जानकारी मिल पाएगी, तो organ शुरू करते हैं, तो पहले आपको अपने Google Play Store पर जाना है, क्लिक करना है, और जहा आ रहा है, सरच बार रहा है, इस पर यह टैप करना है, और यह टाइप करना है, तरमक्स, त्रमक्स यहसे आफ टाप करेंगी, और टारओरेंसे सर्च फ़र पर टाप करेंगी, टारमक्स, एंटर करेंगी, ओर टारमक्स अब आपक्लिकlichkeitısı आएगी, अब इससे दिर्फ और एह, इससे इस पर टारओं इप लियुपर, यहाईगी, आपकी जैए करेंगी 합니다. डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी फ्रेंड 17.56 MB की साइज की MB की फाय जो अप्लिकेशन है जो आपके इंटरनेट की स्पीड पर डिपेंड करता है कि दिने में डाउनलोड हो गया है इस इंटरनेट स्पीड अभी स्लो आ रही है इसलिए तो डाउनलोड 1 MB की स्पीड आ रही है जल्दी स्टोल हो गया तो फ्रेंड की स्टोल हो गया स्टोलिंग हो रही है स्टोल हो गया अब जैसे हम इस अब आप सेक्शन में जाएंगे अब यह लिखा है तर्मेन इमिलेशन फिक्स हैंडलिंग डिक्रूंग और सिकेंज इसू फिक्स क्रेश यूजिंग रॉन कमांड सर्विस इसूस फुर्व्क ग्राउन सेशन फूल रिकेश्ट, अपडेट, बूस्ट, ट्रैप, बूस्ट, स्ट्रैप और चिप्स इस टर्मन्न एमिलेटर है जो linux environment प्रड़ेट करता है इसमें इसमें आपको termx की combine's powerful terminal emulator मिलते हैं इसमें जिए linux के package बहुत ही collection बहुत सारे packages होते है इसमें आप इंजॉय दबेश और जैड़ेश, एच, सैल भी इसमें फाइल मेनेज कर सकते हैं इसमें इसमें एनन, रेड़ेट, देम, नैनो, बीम और इमेड्स इस तरीगाई के तूल इसमें आप यूज़ कर सकते हैं make and gdb, use the python console इसमें python का भी आप इसे python भी यूज़ कर सकते हैं इसमें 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 सीख सकते हैं check out project with git, git command के इसमें चेक कर सकते हैं run text based game भी इसमें खिल सकते हैं अब इसमें खिल सकते हैं aborgen है 0.1101 इसे update किया था September 29, September 2020 download user है 10 million जानी की एक कडूर, offered wide है faderic, released on 30 यून 2015 रिलीस किया था app permission, storage, read the content of your SD card, modify or delete content of your SD card other में है, run or foreground service, have full network access, view network connection, ask to ignore battery optimization control vibration, this app can appear on top of other apps, prevent phone from slipping storage permission है, इसमें request access है, इसे आप permission allow कर सकते हैं, Tramaks के लिए next अब इसपे हम इस application को open करके देखती है, क्या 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 है अब यह installing हो रहा है जैसी आप इसे खोलेंगे तो welcome to Tramaks, Tramaks के अगर वी की, इसमें HTTPS Community Community from Gitter Chat है, इसमें IRC Channel Search Packages, वर्किंग विद पैकेज, वर्किंग कर सकते हैं, पैकेजिंगी करना है, तो PKG install command का यूज करेंगे, और आगे इस package का नाम लिखे देंगे, आप package install हो जाएगा अगर आपको पैकेज जो Tramaks है, अपग्रेट करना है, अलब बर्जन अपग्रेट करना है, तो इसे अपने PKG करना है, अगर आपको रोट करना है, तो इसके द्वारां कर सकते हैं, अब इसके द्वारा कर सकते हैं कुछ कमांड है इस पर हम दिखाते हैं अगर आप पहली बार जब भी अप्लिक्स इंस्टॉल करेंगे तो अब इस तरीके से इंटरफेस आएगा ट्रमेक्स का तो हम पहले से अपडेट करते हैं अपडेट करने के लिए एक कमांड है अपडेट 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 जैसी इस कमांड को एंटर करेंगे तो यह अपडेट होगा इंवेलिड आ रहे आ ए स्वरी मैंने गलत कहा है एक कमांड लिखता हूं और अपडेट यू पी डे टी इस कमांड को लिखिंगे आपडेट होगे। अपडेट हो हरी है कि अप्डेट हो ओगया अब मीचे अपग्रेड करना एं अब अबडेट अपडेड करना इसे है है तुसर कमाक्रेट के से करें कि कमाक्रेट कि कैसे कमाद है के bit ूप अफुवेड गरेड इस देनी इस कमाड से अब ग्रेट हो जाएंगे वन डेन्न या नहीं होती है next ओ आई इस से परमिशन दे दूघेंगे एस कर देंगे एस है नो तो हमें यह एस करना है अब आपग्रेड करना है नै अपग्रेड हो रहा है आ अग कि व्रेंड अफ्रेंड हो रहा है हुआ हाँ है अप्गेड चलिए इस्टोलिंग प्रोसेस चलिए आपकी इंट्रेनेट की स्पीड पर डिपेंड करता है अब कितनी दियर में हो पा रहे हैं पेशन्स रखें की पेशन्स फ्रेंड अप्डेट हो जाएगा महली आपका अगर यह इस तरीका से रुख जादा तो आपको प्रेसр करना एंटर करदीना है फिर से स्ट्रेट हो गया अप्डेटिंग कि अप्ग्रेड होगे फिर है अब फिर अ को इनडिकात बैसने में यो आ जैनो तो मैं येस करना मुनियों कर दे जब तक कि यह process पूरा नहों जाए कि अ है कि अ है कि अ है कि कुप्लिट हो रहा है बर्किंग चलिए start है अके फिरेंट देट हो गया हमारा जो traintte अफ्डेट जो इभ्यAmerica लिए अभी हमारा करका मैंक्स अभी हमारे क्लिये इससे क्लियर करना है तो में सालन्य यह ओंतों gonna करने क्नलां और्लिfonamy जिसी इससे चलिए हो जाएगा अब हमारे अवह विल्कुर रेडी हो घ्ल स Bak techniques हम्हां जैसे की वोड करेंगे जैसे आप इस पेक्लिक करेंगे करेंगे तो चैया को जूंसरे क्लिक करेंगे जैैसे चैसे क्लिक करने सब्सक्राइब अब इस परना होगा जैसे इस पर click करेंगे और वह appear होने लगा, keyword का मतलब होता appear नहीं होगा, keyword पर click कर देगा, not appear, अगर हमें session create करना हैंगे, session create पर डो, two session होगे तेन session करने है, तेन session create होगे, अब जिस session में हम काम करना है, उसमें हम कुछ भी कर सकते हैं, लस तुम के लिए कुछ नहीं, clear, कुछ नहीं आए कुछ नहीं हमानी दिरेक्टरिम कम कुछ नहीं है अब अम इसे नहीं मन कर से लिए one 2 है जो बनर séion用 three three session है हम इसे बिल्लकु एक लिनोर करता है तो हम इस पिर के लिए and ah jesse am three sessions in second session second session में जाना है तो गोर या टाइप करेंगे और more more option ग्लिक करेंगे , हमार जो skill process है इस पर клилем करेंगे तो क्लिक कर दिंगा हमार जो 3 session है वह exit हो जाया है 2 second session में आप जैसी हम &enter करेंगे आप 2nd session में पीचला गया , जैसी हम हम इस पर एक्लिक करेंगे अब हम इस फिर click करके रहेंगे पुर्ण्डो पर आज मैं उसकी उआ कि पेंगे गए करूक कि अभी क्लिक करेंगे उर्फ क्लिक प्रोस्टेस प dessa करेंगे तुमारा क pocz ब로स्ट पर बार डागए और जुद रड़ा तर्मेक्स को बन्दब अपडेट कैसे करते हैं वह सारे कमाड हम निकल लिए और अगली वीडियो हम आपको सखाएंगे बेसिक कमाड जिसमें हम 20-30 मिनिट की वीडियो पूरा बेसिक कमाड नहीं करके दिखाएंगे कैसे आप उस पर सीख सकते हैं कैसे प्रैक्टिस करेंगे तो फ्रेंड नेक्स वीडियो में मिलते हैं गुडबाइ टिल लान हलो दोस्तो में नाव कमल कमार और आप देख रहे हैं यूनिक एजुगेंट चैनल तो आज कि इस वीडियो में हम सिंगे हैं बैसिक टर्मक्स की बैसिक कमांड मतलब इतनी वी टर्मक्स की बैसिक कमांड है उसमें हम डिसक पूरी एक्टिवियेट बताएंगे और तर्मक्स की बैसिक कमांड में आप क्या के सीखेंगे इस बता देते हम अब क्रेट दा फोल्डर और विडियो को सुरू करते हैं अगर आपने हमाई चैनल को सब्सक्क्राब न क्लिक करें और जैसे हम वीडियो डालेंगे और सबसे पहले हुचेगी क्योंकि ऐसी अधिकल हैकिंग वीडियो हम अप्लोड कर रहे हैं डे टूडर लाइफ में आपके लिए तो फ्रेंड शुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपने टर्मक्स अप्लिकेसियों इस्टोल कर करने के लिए आप गूगल प्लेश्टोर पर जाएं और गूगल प्लेश्टोर पर सर्च बारों में आपको टाइप करना है टर्मक्स जैसे आप टर्मक्स टाइप करेंगा एंटर करना है और आपकी अप्लिकेसिन आ जाएगी या मैंने अलेडिया पहले से इसे इस्टोल कर करते हैं mir Kraft MBA कर ले ना आप, बैलकम टू तर्मेक्स ये आ जाएगी इसा पहले क्लिए केले वाख कर लेता हम इससे त्राइक्स को में फिर सुरू करते हैं कि तो यूगरते को कुछ तो पहले अप्डेट और में अप्डेट और अपग्रेट करना होता है अप्डेट करने के लिए अप्डेट करने के लिए आपको एंटर करना है और आपके जो पैकेज है टर्मक्स अप्लिकेशन को अप्डेट होगी अप्डेट करने के लिए अप्डेट करने के लिए अप्डेट करने के लिए आपको एक कमांड लगाने होती है दूसरी एपिटी अप्डेट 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 को लगाती है आपको एंटर करना है और अपडेट हो जाएगी मैंने पहले से अप्डेट कर लिए से आप क जाइंगे तो पहले हम देख रहा है कि इसमें हू यूजर्ने माझना इसमें जो पता करना है कि इसमें जो ट्रमक्स है वो कौन यूजर है जो से उसके देखने के लिए कौन सी कमाण्ड यूज करने हैं whom a m i है हुआ इसे पता लगा सकते हैं जो तरॉमेक्स हैوس का मतलब यूजरनें पता कर सकते हwahे एंद करें यह कमंड्ड आपको लिखनी और आपको यूजरनें लगा कर देना है अब मुझे अब डाइरेक्टर के रेट करना है जहांसे मैं डारेक्टरी क्रेट करना हूं तो मैं इन लग मुझे path of navigation तो मैं एक command है जिसे हम path of navigation पता सकते हैं home directory में या हम कुन सी directory में है तो हम एक command लेखेंगे इसे हम पता कर सकते हैं जाना इस डारेक्टरी में तो मिझे cd कमांड लिखना है cd.ls करूँगा और इसमें pwd करूँगा अभी कुछ फर्क नहीं बड़ा अब मैं फिर एक लेवल अब जाना तो cd कमांड करूँगा आप जाना है तो मुझे फिर से कमांड लिखुआ है cd कमांड से टू लेवल अप में जाते हैं cd कमांड से तू लेवल अप में जाते हैं अब टू लेवल अप में गये अब माल त्री लेवल अप में जाना है मुझे लेवल अब में जाना है तो मैं cd कमांड करूँगा डबल डॉट और स्लैस डॉट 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 एंटर करूँगो अब 3D अब जी देखिए 3D त्री लेवल अप में गया होम डारेक्टरी में तो मैं इसे सिथे डिर्फ मनलब तीन लेवल अप जाना हमें हम डरेक्टरी करेंगे करेंगे देखिए इट हम पहुंच गए अब इसे बैक जाना है माल लीजिए हम डारेक्टरी में जाना मों तो सीडी कमांड लेएंगे और हम लेखेंगे $ home एंटर कर देंगे अब PWD करेंगे अब हम हम डारेक्टरी में पहुंचेगे अपने देखा path home navigation आपने पतने क्या path home navigation हो गया तरही हमने एक डारेक्टरी से एक लेवल ठी लेवल अप गये और इसमें आपको बताया कि कैसे आप बापशाएंगे पर हमारा path of navigation अब हम सीखते हैं अब हम सीखते हैं अब हम सीखते हैं अब हम सीखते हैं सीख हम यूजर हम देखने हैं हमारी जो तरमक्स अप्लिकेसिन में मैं जाक्या के किrontेंट है मतला यूजर ओम और यूजर में है क्या किर almost करेंगे चेक करेंगे छो नहीं है kys from cd कमांड करने होम इसके झीजर की कमांड में जाना हॉम और यूजर कमांड मतलब डारेक्टरी में फीमारे लास करेंगे हम एलेस करेंगे а हम यूजर और हम डारिक्ट्री वा है हम इसे जैसी हम इसे cd . करेंगे फिर एलस करेंगे हमारी यह कैस कुछ कंटेंट दिखा रहा है कैस है कैस कुड्ट ओंगर्स कॉंफिगरेशन कैस डॉट टेक्स्ट तरगास यह रहा है तो हम इसे बैक जाना है के लिए अब करेंगे तो हम इसे बैक जाने एंस cd वाप जाने data sign और इसे हम केलिर कर देंगे क्लिए तो हम्में देखना है मालो हमारी जो pwd में हम चैक करना है कि लेस्ट कुछ नहीं है हमारी डारेक्ट्री में हमारी जो मुझे अपनी डारेक्ट्री है जिसमें चेक करना है मुझे हमारी कितनी लिस्ट है कितनी लिस्ट है डारेक्टरि हमारे जो हमारे में में क्या के पर मिस्ट है हम लिस्ट हमारे क्या करना है वो चेक करना है एंटर करेंगा तो टोटल अभी जीरो हमने कोई पर मिसंदी अभी कोई पर मिसंदी नहीं है इसलिए लस करेंगे लस हाइफन लस करेंगे और दिखा देगा मैं अभी टोटल जीरो है इसमें भी अब ऐसी अब मुझे देखना अल लिस्ट देखना है टोटल हमें टोटल लिस्ट देखने है इसकी कि डारेक्टरी में हम आइफन एल कुछ कंटेंड है इसमें सो कर रहा है कि आपको कंटेंड सो कर रहे हैं जैसी आप जी कमांड लेहीं मैं विसे क्लिए कर देता हूं अब जैसे ही आप सिक्रिक कर रहे हैं तो मुझे अब लस फिर करेंगें अब रिवर्स लिस्ट देखना है हम रिवर्स लिस्ट मतलब क्या के कंटेंड क्या है कंटेंड इसमें भी जीर हुआ क्योंकि कुछ नहीं है इसमें भी क्लिर कर देते हैं इसे और अमानली से में इस कमांड से आप अपने hd card में देख सकते हैं क्या क्या परिमिशन देगा हमारे hd card में क्या क्या है वो इसमें दिखा देगा तो फ्रेंड जैसी मैं एंटर करूंगा अब देखिए यह इसमें दिखा दिये हमारे 9 apps pro है android है एनिमेट टैक्स इसे इजएड स्कीन रिकॉर्डर भी है इसे बहुत सारे हैं कैम स्कैनर क्लैसील एप क्लियर स्कैनर डी डॉक्यमेंट डाउनलोड एगनेट इंट्रो मेकर आइन्वेस्टर बहुत सारे हैं जी कंटेंड आपको सामिक दिखा रहा है जो देखिए मेरे स्टोरिज में अब इजए हैं मैं से किलियर कर देता हूं कर अ मैं कर देघना के तोल इसते हैं स्टोरिपी एचश्डी कर देकानेके क्लिबल्स की आप लिए गीजद अल्टी next就可以4305 304 320 590 पीज़ाई में ग्लेक खाना अ कर देक सामिक एक लिस्ट कितनी है यह दिखा देगा मुला कितना हुआ तो हमारे इसमें नहीं यह कंटेंट आ गए देखो चेखे सिधा रहे कि सुझे इस में हमारे से 26 देखी इसे में देख्षो कर रहा हमारा तो आप HD Guard से इस Termax application के मदध से आपने storage के में देख सकते हैं मतलब क्या के content हैं वो आप सो इसमें termax की मदध से करा जकते हैं तो आप भी आपने क्या देखा अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें और सब्सक्राइब करने और दूसरे का सेर करें तो फ्रेंड आगे बढ़ते हैं अब मैं इसे clear कर देता हूं क्लियर करने के लिए CLEAR यह कमाड लिखनी है और clear हो जाएगी और फिर मैं इसे back आता हूं cd टिड़ा साइन बैक हो जाएगी अब इसे में clear कर देता हूं है हमें इसे clear कर देता हूं content को clear कर देंगे अब हम सीख ने सीख ले जा रहे हैं दडायरेक्टरी क्रेट कैसे करेंगे तो हम इस डायरेक्टरी क्रेट करेंगे तो हमें कमाड लिखनी होगी मैं डारेक्ट्री वन क्रेट कर देता हूं लस करेंगा तो यह डारेक्ट्री वन क्रेट हो गई डारेक्ट्री वन क्रेट कर लिए अब हमें एक डारेक्ट्री वन क्रेट कर लिए अब हमें एक डारेक्ट्री वन क्रेट कर लिए अब हमें एक डारेक्ट्री वन क्रेट कर लिए और हम इसे क्लिर कर देती है अब मिझे डियरक्टरी टू को डियरक्टरी वन में मूब करना है तो मैं लिकने होगी एक डियर्टटर मूब करने के लिए कमाड आपको लिकने हैं MB mb, Directory 2, Directory 1, यह % कमार्ड आपको लिखनी होगी, आप LS करेंगे, और आप बंड डरेक्टरी में, मूउव होगे, अब फिर हम Д Việt 1 में जाएंगे, CD कमार्ड लिखनी हें, और डारेक्टरी 1 करेंगे, लैलेस करेंगे हम डारेड़मारी और देरेक्टरी वन में तो डारेक्टरी यह च्रील अब इसे हम जैसे अभ टे Said General Per पहुत चाहिए, अम डिर्क्ट्री 1 में आगी है हमारी अब इसे लात करते हैं डिर्क्ट्री 2 है फिरेंट अफिर हम एक डिर्क्ट्री और क्रीड करेंगे तो कि एर डिएेटिर करते हैं jest करेंगि को टी टू डायेक्टी वन इसमें मरला हमने क्रिट करें डिरेक्टरी बन अब इसे मरला अब हमें कॉपी करने हैं कॉपी करने हैं हमें क्या करेंगे तो हम करेंगे cp cp hyphen r f1 f1 भूपी कर रहे हैं वो डारेक्टरी 1 में ls करेंगे एंटर कर दिया, ls करेंगे अब डारेक्टरी 1 और डारेक्टरी 2 f1 जो दोनों में मन्तब कॉपी कर हो गया, मन्तब जो f1 है हमारे देर्क्टर बने घर्पीए हो गहां there कि आई डैर्कटरी वन में कब इन उसले तो क्यों में मुख एवस तो ब सकंड़्वाज लेज़ें डैरेक्टरी वन करेंगे सीडी और डैरेक्टरी वन कि LS करेंगे कि भूर्सुरी मोग जाना है मैंने डिरेक्टर दो बार डिरेक्टरी बन में बैख आञके लिस करता है अ हुआ है आariamente it अब cd कमांड करता हूँ और डारेक्टरी 1 में जाना है पहुंचिके ठीक है pwd यह डारेक्टरी 1 में है ठीक है अब हम cd कमांड करते है डारेक्टरी 1 में है अब इसे हम रमूब करेंगे अब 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 करने के लिए हम एब वन डारेक्टरी रिखांगे इसमें एब वन डारेक्टरी 1 है सही है अब हम आरेम करते हैं आप अब करते हैं हमने एक क्योंकि रूमूब होगे हम फिर से करते हैं स्टेद एम के डारेक्टरी फिरसे क्रिट करते ही हूँ कि उैको रूमूब बैक कर दिए ऐमके डिय यार इस ऐफ़न के डिय यार के डिय यार और पीरने फिर से ए soundना है 1 F1 directory 1 OK, LS करना है mkdir kdir-rf F1 directory 1 valid option उता रहा है clear प्रिचे करते हैं cd command कर दीए cd pwd arm directory cd directory 1 ls किया ls किया अब आगे directory 1, directory 2, directory f1 तो हम इसमें आगे अब हम cd command करेंगे dot dot f ls करेंगे directory 1 में पहुचके वह back करना है cd directory directory 1 में जाना है back ls अब आगे ठीक अब इसे move करना है remove करने के लिए command लिए rm rm hyphen rf hyphen rf हमें f1 remove करना है f1 remove करेंगे ls करेंगे enter किया ls किया और remove हो गया ठीक है अब क्या बच्चा directory 1, directory 2 बच्चा अब इसे remove करना है तो हम इसे भी लिए rm rm hyphen r directory 1 enter किया ls करेंगे और directory 1 digit हो गया फिर rm करेंगे फिर hyphen r directory 2 enter किया ls करेंगे अब इसे भी रमूब करना है तो इसे भी रमूब करना है तो अब बापस जाना है हम इसे करेंगे rm remove hyphen r directory 1 directory 1 directory 1 करेंगे l enter किया ls करते है remove कर दी तो total हमने हमने सीखा how to create the how to create the folder how to move the folder how to copy the folder path of navigation एक डारेक्टरी से दूर डारेक्टरी से कैसे move करें तो हमने इसमें सीखा आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें अगर आपको ये वीडियो ज्यादे ही relevant लगा तो दूसरों कुछ सेर करें और नेक्स वीडियो का वेट करें कि अगली वीडियो फिर आने वाली है इसमें हम हैकिंग कुछ अगर आपको अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें और इस गाड़ी के वेल आइकन पर क्लिक करतें ताकि सबसे पहले जब वीडियो जालें तो आपकी सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए तो फ्रेंड शुरू करते हैं हम टर्मक्स अप्लिकेशन में कैसे हम अपने प्रोग्रामिंग लेंग में इसको स्टोल कर सकते हैं तो शुरू करते हैं तो पहले अपनी टर्मक्स अप्लिकेशन को स्टोल करना हो काने के लिए कर देता हूं अब इसे टर्मक्स अप्लिकेशन को रेडि करने के लिए आपके कमाड़ लिगने होती अपड़ेट अपड़ेट अप्ड़ेट अपरेट इस कमांड़ से क्या होता है जो आपके पैकिज़्स जो ट्रामक्स है यह बहुत अच्छीजत करती है तरीका से रिफ्रे bueno क्या लिए रिफ्रेस करती है जैसे कंप्रेस्च करते हैं उसलिगे नौझिंज नौझ कदेनध्ट क्लेया है को सब्सक्रामर्णव करती है लिए अपडेट से अब्डेritos हम तो एक त्म वें क्रेंड एक पीटी एक पीटी अप्ग्रेड यह कमांड आपको लगा नहीं लगा नहीं है जब दिए आप टर्मक्स अफिलिंग कोई भी बार करें हैं आप मैं अपडेट करता हूं अब इसमें हम जो प्रोग्राम्मि लेगें सबी पैकेज को इस्टॉल करेंगे हम त्रमक्स अप्लिकेशन में वह भी प्रोग्रामिंग की जिप्ति मिलेंगें बेज़ें तो फ्रेंड इसे क्लिए कर देता हूं तो आपको पहले सटॉल करने कमार्ड लिखनी होती हिए जब ही पैकेज इस्टॉल करते हैं तो फ्रेंग लिखनी होती है अमें zakency करने में zaklyn लreshना कॉन के लिए अपड़ सब्लक्राबार क्रूल जो इसे कामानल लिखने आपको यह liक्षार करता हूं पाइथान तू इसटोर करता हूं। इत्व हैं। मैं पाइथान पीर्ण चुन की कितने पाइथन लिघू हुए। मैं Python लिखूंगा आपको जब भी किसा program कि लेंग बिसका बर्जन देखना है कि लेंग कुन सा बर्जन मैं चेक करता हूं तो आपको कमारी लिखने हो ते पाइफन पी वाइट्ट हू थो एं फ सुब इस फिर लगता हूं यह लिखेंगे प्रोब श्रॉल्कृ नेंगे से पाइथनु थे अनुस्य को processing start होगी start processing हो रही है इससे आप आप प्रोग्रामिंग इकोडिंग सेख सकते हैं इसमें लेंगज दिखीए एए इस्टॉल होगी हमारी python 2 तो इसे मैं हमें इसे चेक करता हूँ python 2 को महलब इसका बर्जन चेक करना है python 2 का हम तो कैसे चेक करेंगे python आपको python लिखना है python python और two लिखते रहा है और hyphen hyphen version आपको इतने लिखना है python अभी जैसे इस इस इंटर करेंगे तो यह बर्जन दिखा देख देखी पाइथन 2 का कौन सा बर्जन है इसका है अब इसे क्लिए कर देता हूँ अब आपको अब नेस्ट प्रोग इस्टोल करना है आपको पी एचप पी पी इस पी इस्टोल करते हैं तो पी के जी पी के जी इनिस्टाल पी के जी इनिस्टाल पीएच पी यह कमांड आप जालेंगे पी रडींग विद्ट करने के लिगे आपको कमंड लिए फ्सने इनिस्टाल कोई भी लेंक में लोगा पी के जी इस्टाल पी एचप आप पहले से मिने PHP स्टॉल कर रखे आप स्टॉल कर ले कोई परमिशन है तो यह यह नो तो बाइ दोना और रिखना आप मैं इसे मैं प्यहच्प का बर्जन देखना है कौन सा पीएसपि का बर्जन दो मैं यह लेकूं पीएसपी हाइफान ब रजन वर्जन एंटर करूंगा देखिए PHP 8.0.6 यह वर्जन है और जून 18-21 में रिलीज किया था यह अपने PHP का इस्टॉलेशन देखा और इसका वर्जन आपने चेक कर लिया हम नेक्स प्रोग्रामिंग लेंग में इस्टॉल करते हैं यह रूबी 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 इस्टॉल करते हैं तो रूबी इस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है पीकेजी वही कमाड लिखने हैं पीकेजी पीकेजी इस्टॉल पीकेजी इनस्टॉल रूबी मैं रूबी लिखूंगा और एंटर कर देने आप यह करा है डू युए वंड्टू स्टोल करना तो से बाइए करते हमाद्टर करोंगा है आदे लिए रूब हो गया रूबी स्टॉल होना सब्सक्राइब प्रोग्रेस की इंटर्नेट की स्पीड पर डिपेंड करता है अब इसे किलिकर देता हूं अब आपको रूबी का वर्जन देखना है तो कहां से करेंगे तो आपको यह रिखना है रूबी आपको डिखा देगा वर्जन कितना है रूबी का वर्जन है 3.012 और रिवीजन इसका वर्डेस ओडी श्क्षेट इफ 5233 इससे बर्जन है आपको चैक के दिखा दी मैंने रूबी का वर्जन मैं से किलिकर देता हूं को आज नेक्स्ट कमांड है पर्ल पर्ल लांग में हमें है इस में देखे हैं पड़ कार tu इस इसे ड्रोय यह भा अ पर ल लग और लेखे देंको हऊ उस्टोल करने ड्र कृति हैं इस्ट्रोल हो रही है प्रेंड आपकी इंटरेनेट की स्पीट बेंड करता है में इस्ट्रों एक एंबी की स्पेड आरे इस पे इसलिए काफी अच्छा बार कर रही है देखिए आपकर समय लग सकता है लेकिन पेसंस रखें अब 20 पर्षेंट होगी है कि इस्ट्रों होगी मेरी पर्ल लैंग्विज हमने इस्ट्रों कर लिपी के जी मैं इसे क्लिए कर देता हूं और मैं साब तरीके साब को दिखाऊंगा थोड़ा नोडिफाई कर देता हूं का कən तो हमें पर्ल स्ट्रों कर लिए मैं इसमें हम देखते में पर्ल के वर्जन देखते हूं कि आगा तो में पर्ल का वर्जन देखते हैं अपना यह यह लिखना है अब को और इंटर करदाएन देखिए यह वर्जन है यह वर्जन है वर्जन 5.34.0 यह आपको वर्जन है इसका तो यह आपने देख लिया हम इसे क्लियर कर दे लो क्लियर कर देता है अब हमें इस्ट्रॉल करने हैं इनट से लेंग्ग यह लिखना है और एंटर कर देना आवे ए निनायए वर्जन एक वाद है आपको अधॉल्जन आपको इसे देख और च्रेठेकरना है qelleng और आपको लिखना है हाइफन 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 वर्जन कि ये लिखने के पाद आपको एइंटर कर दिना और आपको ये शिरें अधिक वर्जन देखा देगा देखिये Reading List- Building वर्जन है 12.00 12.0.0 पॉन्ट जेरो boy बॉन्ट जेरो यह दिए है ुसका वरेटी करते हम के इसी तरिके से आप छावासरेप यह आप इसमें स्ट्रोल कर सकते हैं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना बूले और दोस्तों के साथ तेयर करें अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम ट्रमक्स बैदें लेकिंगे वीडियो उसके बना और एक दूवीडियो डेली डालते रहे तो उसे सब्सक्राइब कर ले और अपको सब्सक्राइब करें और जैसे हम वीडियो डालेंगे आपको सब्सक्राइब नोटिफिकस जाएगा तो दोस्तों में नहीं कॉओं और आप देख रहे हैं यूनिक एज़गें चैनल तो करें इसे थे कररेंगे में कुछदरिकल अमबशन करते हैं रियमकी आप्लीर Хषिं मत्रिक्स ज्यों ट्री क्रीकस को स्ट्रॉल करेंगे और इसमें में एक सी मेट्रिक्स चलाएंगे जैसे बारिस होती है जासमें जासे हैं हम समय पहले हम इससे पहले हम clear कर देते हैं इससे देखने के लिए आपको यह वीडियो पुरा देखें तभी आपकी पता बढ़े करते हैं तो हम इसमें करते हैं पहले आपको अपडेट और अपडेट करना होता है ताकि यह अच्छी तरी से हमारे टर्मक्स से अप्लिकेशन वर्क कर सके हैं तो से कमांड आपको लिखनी है apt-update एक साथ लिख सकते हैं apt-update और apt-upgrade यह कमांड लिखनी है आपको एंटर कर देना है और यह देखी अपडेट और अप्डेट हो रहा है हमारा टर्मक्स अप्लिकेशन हो गया clear करते हैं अब हम इसे इस्टॉल करते हैं package को SL को पीकेशी इस्टॉल करने के लिए अब कमांड लिखानी होती है pkg install sl यह कमांड लिखेंगे एंटर करना है और देखी हमारा जो है run कर रहे है और इस्टॉल हो गया के लिखेंगे अब जर्यास करेंगे तरी ट्रेंड चलते हैं देखी यह fun कर सकते हैं इस तरीका से यह ट्रेंड चलती है आरे हैं आपको अच्छा मझा जाएगा फिर से है कि यह ऊचरिक है इसे हम फैन कर सकते हैं जिस सी मेंसर कर रहा है तूने की लिए हम इसे सीमेत्रीक्स है टो लिग दो लिते हैं ठार सिमेट्रिक्स ही एक लगई औरफ टिया सुम유 करेंने divor a बारिस होगी, देखना, देखिए किस तरीके सा बारिस हो रही है, नमबर्स, ABCD, चैट, कॉलम, एड्रस, बहुत सारे नमबर्स हैं, जो बारिस हो रही है, एक तरीका से, सी मेट्रिक्स होठा ही, इस तरीके सा आप फान कर सकते हैं, अच्छे यह एकन देख लिए, इस टर्मक्स अप्लिकेशन से, तो आई होब, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, लाइक करें और सब्सक्राइब करने ना भूलें, इसमें हमारे यूनिक एजुकेशन चैनल पर जाएं, अब क्लिक करें हुआ, और हमारे प्लेडिस्ट में जाएं, और टर्मक्स की वीड वीडियो है, पूरी प्लेडिस्ट को आप बहुच करें, और आपको अच्छे से बहुत फादर मिलेगा, अच्छी तरी के सीख पाएंगी टर्मक्स की तुरू, तो फ्रेंड, आयोब, मैं आसकरता हूँ, आपको यह वीडियो फसना है, अगर आपको कोई किया रही हो, तो प्लीज, comment in the box, ठीक है, हम reply दिंगे आपको, comment का, okay, goodbye, thank you